करें केख़े हैं हेलो दोस्तों प्रतिमा जीयस एकड़ेमी पर आप सभी का स्वागत है क्या दो सोगत है बहारत के जो नदिया रंधे उस मैंने उतर भारत की नदियों के के बारे में बता दिया था जैसे सिंधु गंगा और ब्रह्मपुत्र बेसिन के बारे में हम चर्चा कर चुके थे आज हम चर्चा करेंगे प्राइदीपी नदियों की और उनके अध्र भारत की जो नदिया थी यह मालई नदिया जो थी निए बताया था जो नदिया है भारत की वो दो तरह की हैं एक तो हिमालाई नदिया हैं हिमालाई नदिया और दूसरा है प्रायदीप्य नदिया तो हिमालाई नदियों में सिंधु नदि तंत्र सिंधु तंत्र गंगा तंत्र और ब्रह्मपुत्र तंत्र जिस पे मैं चर्चा कर चुका हूँ अब आज हम चर्चा करेंगे प्रायदीप्य नदियों का और इसमें से पहली नदि होगी गोदावरी गोदावरी नदि तंत्र गोदावरी नदि तंत्र गोदावरी कहां से निकलती हैं ब्रह्मपुत्र के नासिक से यानि एक इस्थान है बमकेश्वर गोदावरी नदि गोदावरी नदि का उदगम होता है महाराष्ट से बमकेश्वर से महाराष्ट के बमकेश्वर से यानि नासिक में इनका उदगम होता है और यहां बंगाल की खाड़ी में गिरती है अब गोदावरी नदि से संबंधित जब यह उदगम होता है यहां पे उदगम है यह बमकेश्वर है अब हम इधर मू करके खड़े होंगे जिधर से प्रवाहित हो रही हैं तो इधर हो गया बाया और इधर हो गया दाया तो हम बाय नदी को पहले उठाएंगे कि गोदावरी के बाय तड़ पर बाय तड़ से कौन कौन से नदियां जुड़ती हैं एक नदी हो गया पूरड़ा पूरड़ा नदी और दूसरा हो गया प्राण हिता अब प्राण हिता नदी क्या शुरू से प्राण हिता है नहीं एक अजन्ता पहाड़ी है अजन्ता की पहाड़ी यहां से निकलती है एक नदी पेन गंगा गोदावरी नदी से आएस में दो बार प्रस्ण पूछे गए हैं पिछले चार सालों में चार-पान सालों में दो बार प्रस्ण पूछे गए हैं इसके सायक नदियों को ले करके पेन गंगा अजन्ता की पहाड़ी से निकलती है और सत्पुड़ा पहाड़ी से निकलती है एक नदी एक नदी उसका नाम है वर्धा सत्पुड़ा पहाड़ी से निकलती है वर्धा आजन्ता की पहाड़ी से निकलती है पेन गंगा और एक और नदी है एक और नदी है काहना नदी और एक नदी है पेच नदी ये चारों नदिया मिल करके आगे बढ़ करके प्राणहिता के नाम से प्राणहिता के नाम से गोदावरी में मिल जाती है तो जो प्राणहिता नदी है, ये कितने नदियों का संयोग है, ये चार नदियों का संयोग है, कौन-कौन पेनगंगा, वर्दा, काहना और पेच, प्राणहिता नदी चार नदियों के योग का परिणाम है, यानि पेनगंगा, वर्दा, काहना और पेच, ये चारो नदियों मिल करके प्राणहिता का निर्माड करती है, जो गोदावरी की बाय तर से सहक नदी है, अगला नदी है इंद्रावती, इंद्रावती नदी और इसी नदी पर है चित्र कूट जल प्रपात, इंद्रावती नदी पर इस्थित है और दो नदी और है, सबरी नदी और एक नदी है, सिलेरू नदी यानि एक, दो, तीन, चार, पाँच, प्रमुख नदियां और चार सहक नदियां, यानि नव नदी गोदावरी के बाएं तट पर प्रवाहित होती है, जो गोदावरी में जा करके मिल जाती है, तो अब यहां से देखेंगे तो पूर्डा नदी सबसे पहले है, उसके बाद में पेनगंगा, पूर्डा नदी, पेनगंगा, वर्धा, काहना, पेश नदी, और यह चारुन नदियां मिल करके प्राण हिता के नाम से गोदावरी में मिल जाती है, एक नदी है इंद्रावती, इंद्रावती नदी पर चित्रकूट जल प्रपाति स्थित है और उसके बाद में सबरी नदी और सिलेरू नदी, तो यह नदियां आपकी हो गए बाएं तटकी और इसे आप देखेंगे महाराष्ट के बमकेश्वर से नासिक से निकलती हैं, बंगाल की खाड़ी में गिर जाती हैं, बाएं तट से पूड़ा, प्राण हिता, इंद्रावती, सबरी, सलेरू, पेन, गंगा, वरगा कहना पेच, तो यह आपके हो गए बाएं तटके, अब हम देखेंगे गोदावरी के दाएं तटके समलित नदी, यानि दाएं तटके साहिक नदी, एक हो गया मूला नदी, मंज़रा नदी, मंज़रा नदी निकलती है बाला घाट से, बाला घाट से निकलती है, और एक नदी है माहर, यानि कि दाएं तट से गोदावरी के तीन नदीया जुरती है और बाएं तट से नव नदीया जुरती है, तो नव तीन बारा यानि गोदावरी के कुल बारा नदीया साहिक नदी हैं, बारा प्रमुख नदीया कह लीजिए, बारा प्रमुख नदीया साहिक नदी हैं, तो आप देखेंगे अब मूला नदी, मंजरा नदी, माहर नदी, अब पस्चिम से पूर्व के तरफ अगर बाई देवे इसे तो यह नहीं पूछेगा टपेश्ट जादा हो जाएगा, फिर भी अपना काम है कि अच्छे से त्यार करना, तो अगर पस्चिम से पूर्व के तरफ बढ़ते हुए साहक नदीयों का करम हो, तो दाये तड़ पर पहले मूला नदी है, फिर माहर है, और बाये तड़ पर पूर्डा नदी है, फिर पेन गंगा है, बरधा है, काना है, अर्थात, प्राण हीता है, इंद्रावती है, सबरी, सिलेरू, ओबराल देखे है जाएगा, तो पहले मूला है, फिर पूर्डा है, उसके बाद मंजरा है, माहर है, फिर प्राण हीता है, इंद्रावती और सबरी, सिलेरू, और जाकर के बंगाल के खाड़ी में गिर जाती ह कृष्णा नदी कृष्णा नदी महा बलेशोर से निकलती है कृष्णा नदी इनका उद्गम जो है महा बलेशोर से है और बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है पंगाल की खाड़ी में गिर जाती है अब डाया और बाया पहले हम देख लेते हैं बाया तर बाया से कौन कौन से नदीया साहक नदी के रूप में जुड़ती है एक नदी है भीम जिसे कहीं कहीं पर भीमा लिखा मिलता है एक नदी है सेना एक है मूसी एक है मुनेर यानि भीम सेना मूसी मुनेर चार नदीया कृष्णा की बाया तरब से साहक नदीया है जो बाया से आकर के मिल जाती है अब बाया से आपने देखे हैं महा बलेशोर से निकलती है बंगाल के खाडी में गिर जाती है बाया तर से भीमा सेना मूसी मुनेर ये जो चार नदीया है वो बाया तर से जुड़ती है और किसना के दाएं तरसे इसमें ज़्यादा है दाएं तरसे क्या कोईना नदी पंच गंगा नदी दूध गंगा नदी घाट प्रभा नदी माल प्रभा नदी उसके बाद में तूग भद्रा तूग भद्रा नदी तूग और भद्रा दो नदियों को मिला करके बनी है अब यहाँ पर धियान रखे कि दाएं तरसे कोईना पंच गंगा दूध गंगा घाड प्रभा माल प्रभा तूग भद्रा है अब यहाँ पर मैं दो नदिया लिखता हूँ जो आपकी कन्फूजन को हटा देगा एक हो गया आपका पंच गंगा दूध गंगा और बेन गंगा पेन गंगा यह इसकी सहयक नदी नहीं है ध्यान रहे पंच गंगा दूध गंगा तो किर्स्णा की सहयक नदी है लेकिन बेन गंगा और पेन गंगा ये किर्षना की सहायक नदी नहीं है इस रूप में याद रखिएगा तो जब बेन गंगा पेन गंगा किर्षना की सहायक नदी नहीं है तो फिर सहायक नदी किसकी है? ये दोनो गोदावरी की सहायक नदी है अब ही मैंने पढ़ाया है अब देखिए होता क्या है कि कृष्णा और गोदावरी की साहिक नदियों के बारे में अगर पूछा जाता है तो confusion कहां create होता है बेन गंगा पेन गंगा पंच गंगा दूद गंगा में साहिक नदियों को और UPSC से ले करके UPSC से ले करके UPPSC और other state exam plus one day exam सब में पूछा जाता है और UPSC तो यहां से एक प्रस्ण जरूर पूछता है और पूछता है तो इसलिए आप साहिक नदियों में कहां confusion हो सकता हो भी मैं आपको बताऊंगा तो ध्यान रखिएगा कि जब आप कृष्णा की साहिक नदि पढ़ेंगे तब पंच गंगा को और दूद गंगा को बोल हैं नहीं मिलती हैं तो गोदावरी में मिलती हैं तो इसे याद रखेंगे तो आपको आसान हो जाएगा बाकी घाट प्रभा माल प्रभा तुंग भद्रा यह सब कृष्णा की साहिक नदिया है अब जो दोवाब है दच्छिर का रायचुर दुआब रायचुर दुआब तो वो कृष्णा और तुंग भद्रा तुंग भद्रा यह दोनों नदियों के बीच के भाग को रायचुर दुआब कहा आता है इसके लिए बहुत यूद्ध हो चुके है तो यह भी याद रखिएगा तो यहां पर आपने देखा कि कृष्णा की जो नदिया है वो बाये तड़ से भीम सेना मूसी मुनेर और दाये तड़ से कोईना पंच गंगा दूद गंगा घाट प्रभा माल प्रभा तुंग भद्रा यानि कितना आसानी से याद हो जाएगा अब जब करम पूछा जाए कि पस्चिन से पूर्व करम बताईए तब पस्चिन से पूर्व करम आप बताएंगे कोईना भीम सेना पंच गंगा दूद गंगा घाट प्रभा मूसी माल प्रभात्तुंग बंद्रा मुनेर यानि सबसे पहले कोईना है और सबसे बाद में मु गाट प्रभा माल प्रभा तुंग बद्रा एक दो तीन चार पांच छे यह तो आसानी से याद हो गया क्योंकि यह आपको कई बार एक दो बार देखो को दिमाग में आ जाएगा बस ध्यान रखना है कि बेन गंगा और पेन गंगा यह गोदावरी में आपको पढ़ना है यहा जैसे एहोल मंदिर माल प्रभा नदी के तड़ पर है पटाकल मंदिर माल प्रभा नदी के तड़ पर है और बादामी मंदिर माल प्रभा नदी के तड़ पर है तो एहोल पटाकल और बादामी यह तीनों जो मंदिर हैं यह मंदिर कहां पे हैं माल प्रभा पे और ध्यान रह है यह तीनों मंदिर द्रमिड सहीली के हैं अगर तो यहां पर जो कि मैं वह नहीं बताऊंगा क्योंकि नदियां बता रहें तो नदियां समझें लेकिन यह तीनों मंदिर माल प्रभार नदी के तट पर इस्थित हैं यानि कि महाबलेशवर से निकल करके और बंगाल के खाड़ी में किष्ण नदी गिरती है तो उसके सबसे पस्चि में कोईना नदी साहक नदी है और सबसे पूरव में मुनेरू नदी साहक नदी है तो अगर पूरव से पूछा जाएगा पहले बात यह पूछा नहीं यह मैं इस लेबल पर बता रहा हूं कि अगर आपका यहां पर लेबल तक पूछा जाए तो इस लेबल को आपको पता होना चाहिए अगर यहां से तो उपर जाएंगे नहीं कि यह पीक लेबल है और यहीं क्या सपास रहते हैं तो इसलिए आपको थोड़ा सा आगे जानने की जरू म१ oats led 레na 22 कि दोनों मांसूनों को प्राप्त करती है डोने को के मांसूनो से हुआ यह-चल प्राप्त करने के कारण के कारण यह सदा निरह नदी है मतलब इसमें पानी हमेशा रहता है तो क्या बाकिन नदिया सूख जाती है तो जो हिमालई नदिया है हिमालई नदिया है जो ये हमेशा सदा नीरा के रूप में ही रहती है क्योंकि ये हिमानी से जल प्राप्त करती है हिमानी से यहनी ग्लैसियर से और जो प्रायदीपिय नदिया है यह मौसमी नदिया है जाद तर यह वर्सा से जल प्राप्त करती हैं और इसलिए कुछ समय के लिए प्रायदीपिय नदियां अक्सर सुख जाया करती हैं और इसलिए आवा गमन के लिए ये सही नहीं है जलमार्क के लिए उत्तर भारत की नदियां ज्यादा योगे हैं अपेच्छाकृत अच्छ्वी भारत की लेकिन जो कावेरी नदी है कावेरी नदी में पस्षिमी मांसून और पूर्वी मांसून दोनों से जल प्राप्त होता है और इसलिए सदा नीरा की रूप में बनी रहती हैं अब इन हिमालई नदियों को और दच्छिर भारत के निए प्रायदीपिय नदियों को मिलाने के लिए नदी जोडो परियोजना चलाया जा रहा है और इसे कहते हैं अम्रित करांती के रूप में जाना जा रहा है तो इन चीज़ों को ध्यान रखेगा कावेरी नदी के बारे में कि कावेरी नदी सदा नीरा नदी है क्योंकि यह दोनों मांसूनों से जल प्राप्त करती है पस्चिमी मांसून से भी और उत्तर पूर्वी मांसून से भी यानि दच्छिर पस्चिम मांसून उत्तर पूर्वी मांसून से दोनों से जल प्राप्त करती है कावेरी नदी करनाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है पहाड़ी से निकलती है और उसके बाद में बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है बंगाल के खाड़ी में गिर जाती है अब ये तो हो गया आपका दाया भाग और इधर हो गया आपका बाया भाग तो पहले हम देख लेते हैं बाएं भाग को यहनि बाएं से कौन कौन से नदी जुड़ती है एक है हेरांगी हेरांगी नदी हेमावती नदी सिमसा नदी फिर अरकावती नदी यानि यह चार नदियां कावेरी के बाएं तर से जुड़ती हैं और दाय तर से देख लेते हैं हेरांगी हेरांगी नदी हेमावती सिमसा अरकावती हेरांगी हेमावती सिमसा अरकावती आप कैसे याद करेंगे ए इसकौायर यस ए यह हो गया आपका बाएं तरट हेरांगी हेमावती हे यच्यच यच्यच और सिंसा अरकावती तो एच इस्क्वायर सा जैसे भी करके आप बना लीजिए आपको याद कैसे करना है इसे हेरांगी हेमावती सिंसा अरकावती करके दो-चार बार रटेंगे याद हो जाएगा और फिर दिमाग मैप के रूप में भी समझ लीजिए और यहाँ पे इसी कोई नदी है भी नहीं कि जो गंगा टाइप की हो उसके बाद में दायें तटकी नदियां लच्मण तीर्थ नदी यह नदी इतनी पापुलर है कि कई बार एक्जाम में पूछा जा चुका है काबानी बोलते नहीं काबानी तो काबानी नदी किसना की साहिक नदी है सरी काबेरी की साहिक नदी है स्वन्रवती स्वन्रवती नदी और अम्रावती अम्रावती नदी ध्यान रहे जितने धार्मिक चीजें हैं वो आपको कावेरी में देखने को मिल जाएगी कावेरी में लचमरतीर्थ, कावानी, सुनरवती, भावानी, अम्रावती जितनी देवी देवता हैं वो सब आपको कावेरी में देखने को मिल रहे हैं सिवाए गंगा के बेन गंगा पेन गंगा गोदावरी की हो जाएंगी और बाकी आपको देखने को मिलेगा किष्णा में तो आप देखेंगे आपकी पस्चिम से पूर्व के तरफ तो पस्चिम में पहला नदी है हेरांगी और उसके बाद पूर्व में अमरावती तो बाहे तड़ पर लश्मड तीर्थ मंदिर काबानी, स्वनरवती, भवानी लेकिन जब करम देखा जाएगा तो पहले हेरांगी, फिर हेमावती, उसके बाद लश्मड तीर्थ, फिर सिमसा, फिर काबानी, फिर अरकावती, फिर स्वनरवती, फिर भवानी और अमरावती और जा करके बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है, तो कितने 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, आपको 9 नदी सहायक के रूप में पलस काबेरी, यहनि काबेरी के सहायक के रूप में 9 नदी को याद रखना है नर्मदा नदी, अब देखिए, अभी तक मैंने जो नदिया बताया, वो बंगाल की खाड़ी में गिर रहे थी, बंगाल की खाड़ी में, लेकिन आप जो बताने जा रहे हैं, नर्मदा, नर्मदा नदी, और ताप्ती नदी, ये दोनों कहां गिरेंगी, अरब सागर में, यानि खंभात की खाड़ी में गिरेंगी, तो ध्यान रहे, नर्मदा, ताप्ती, माही, लूनी, लूनी तो कच्च केरण में बिलीन हो जाती है, अभी में बताने वाला हूँ, और माही, ये अरब सागर में गिरती है, लेकिन करक रेखा, इसे दो बार, विभाजित करती है, यानि पार करती है, तो ध्यान रहे, कि अरब सागर में गिरने आली नदियों के कुछ चुने वे नदिया हैं, उनका आपको पता होना चाहिए न यानि अभी मुठाते हैं, नर्मदा नदी, तो इनका उद्गम होता है, अमर कंटक में, अमर कंटक पहाड़ी, अमर कंटक पहाड़ी से नर्मदा नदी का उद्गम होता है, और ये अरब सागर में खंभात की खाड़ी में जाकर के गिरती है, नर्मदा नदी पे पाँच डैम बने हुए है, पाँच बांध बने हुए है, बांध तो आपको देखना है करमसा, बैरागी बांध, बैरागी डैम, इंद्रा सागर बांध, ओम कारेश्वर बांध, जोर्बत बांध, सरदार सरोबर बांध, यानि नर्मदा नदी पे पाँच बांध आपको देखने को मिलेंगे, बैरागी डैम बांध, इंद्रा सागर बांध, ओम कारेश्वर बांध, जोर्बत बांध, सरदार सरोबर बांध, तो यहां पर ओम कारेश्वर बांध और सरदार सरोबर बांध तो बहुत हाईलाइटेड है, ये हर किसी के जुबान पे रटा होता है जो तैयारी करता है क्योंकि जादा तर ये पूछे गए हैं लेगि कई बार मिलाने के लिए पूछने के लिए जब दे देता है निम्न लिखित कथनों पर विचार कीजिए या निम्न लिखित में से कौन नर्मदा नदी पे से संबंध बाइट नहीं तो एक देदेगा बैरागी एक इंद्रा सागर देदेगा एक ओम उमकारेशवर देदेगा एक जोरबत देदेगा सरदाज सरोबर बहुत हाई लेट डे हो सकता है ना देंद LGBTI या इसमें से यह ओम तो आप समझें कि उकाई किसकी है तापती नदी पे है यह नर्मदा पे नहीं है तो बाकी आपके नर्मदा पे हैं तो याद रिखेगा अब हम देखते हैं कि बाएं और दाएं तड़ पे कौन-कौन सी सहायक नदी है नर्मदा की नर्मदा जहां से उद्गम होती है उधर से देखने पर जब आप प्रवाह के रूप में प्रवाह के तरफ खड़े हो करके देखेंगे तब देखेंगे कि नर्मदा नदी अमर कंटक से निकलती हैं तो यह हो गया आपका दाया और यह हो गया आपका बाया क्योंकि प्रवाह जो इनका है वो पूर्व से पस्चिम की और है पूर्व से पस्चिम की और है तो अब हम देखते हैं कि दायत तटका कौन-कौन सा सायक नदी है तो है और और सांग और सांग नदी बर्ना नदी या बर्ना नदी दोनों में से कोई भी मिल सकता है अपको देखने को कोलार नदी और हिरन नदी एक बार PCS ने पूछा गया है कि हिरन नदी किस की सायक नदी है तो ये ध्यान रहे कि हिरन नदी नर्मदा की सायक नदी है अब पूछा जाएगा तो आप लोग आराम से कर दीजेगा दाएं तरसे हो गया और सांग नदी बरना नदी कोलार नदी हिरन नदी और वही देख लेते हैं हम बाएं तरसे बाएं तरसे कौन कौन से सायक नदी है तो बाएं तरसे है भुरूनेर नदी भुरूनेर नदी बंजार नदी छोटा तवा नदी कुंडी नदी गई नदी यानि ये पांच नदिया बाएं तरसे आती है यानि पांच और चार बराबर नदी ये नदी नर्मदा की सायक नदी है तो और सांग नदी बरना कोलार हिरण तो बरना असानी से याद हो गया होगा अब क्या कीजिए कोलार को और सांग से जोड़ दीजिए उसके बाद में इसमें छोटा तवा और कुंडी नदी आपको असानी से याद हो गया होगा लेकिन गई बंजार भूनेर नदी चोटा तवा कुंडी के साथ जैसे भी याद कर पाओ भूनेर बंजार चोटा कुंडी के गई याद कर लिजिए नव नदी आपकी हो गई साहक नदी नर्मदा की और सांग बरना भूनेर बंजार चोटा तवा कुंडी गई ये सब नर्मदा की साहक नदी है यानि आपने देखा कि नर्मदा जो है अमर कंटक से निकलती है और खंबात के खाड़ी में गिर जाती है इतना आपने अभी तक सुना था अब आप देख रहे हैं और सांग नदी भी है बरना नदी भी है कोलार नदी भी है हिरण नदी भी यानि नर्मदा नदी के भी जाल हैं और यह आरी नुमा ध्यान रहे कि एक नदियां अभी में बताऊंगा कि कौन सी एक होता है कि आरी नुमा आक्रती एक है ब्रिच्छ नुमा आक्रती तो नर्मदा नदी आरी देखिया इसे आरी बनने तक काटने के लिए यह आरी नुमा है और जो गंगा है यह ब्रिच्छ नुमा है ब्रिच्छ नुमा क्योंकि ऐसे है ऐसे साखा ऐसे साखा और एक जर्में गिर जाती है इसलिए अभी कौन सी आ रही है कौन सी ब्रिचनुमा है कौन सी डेल्टा बनाते है तो कहां पे ब्रिचनुमा डेल्टा है कहां पे जो है पंजाकार डेल्टा है यह समय बताऊंगे फिलार मैंने पंजाकार डेल्टा बताया था आपको मीशी सीपी नदी के लिए वही बाएं तड़ पे भृनेर नदी, बंजार नदी, छोटा तवा नदी, कुंडी नदी और गई नदी नर्मदा की साहग नदी है अब हम देख लेते हैं तापती नदी तापती नदी के बारे में तापती नदी बैतूल पहाड़ी से निकलती है बैतूल पहाड़ी से निकलती है और ये भी अरब सागर में गिर जाती है गिर जाती है, खंबात के खाड़ी आपको पता है कहां पर है, गुजरात में है गुजरात से सटा हुआ, ऐसे बना हुआ है ये जो छेत्र है, ये पॉइंट जो है, यही खंबात के खाड़ी है, नर्मदा और तापती यहां की गिरती है और ये अरब सागर है और इस पे दो डैम बने हुए हैं, एक है उकाई डैम और एक है काकरा पारा बैराज उकाई डैम और काकरा पारा बैराज ये दो जो है, तापती नदी पर आपको देखने को मिलेंगे ये दो बांध हैं अब इसके अभी निकलती है यहां से, बैतूर पहाड़ी से तो ये हो गया आपका अब इसर मुकर के खड़े होंगे तो ये हो गया आपका दाया और ये हो गया आपका बाया तो पहले हम देखते हैं दाया दाया तट दाया तट पे सुकी नदी अनेर नदी अरुनावती और गोमई नदी यानि कि चार नदिया ये नर्मदा के दाया तट से मिलती हैं सुकी अनेर अरुनावती गोमई अब बाया तट से देख लेते हैं बाया तट से तो बाया तट से हैं पूर्णा नाल गंगा पूर्णा नदी नाल गंगा नदी गिर्णा नदी बारी नदी पंजरा नदी और अमरावती नदी ध्यान रहे अभी अमरावती नदी आपने देखा था ये कावेरी की भी साहिक नदी है लेकिन ये वही नदी नहीं है अमरावती के नाम से एक नदी ये है जो तापती की साहिक नदी है और एक नदी और है जो यानि दोनों मिला करके छे चार दस बराबर दस किसके तापती की साहिक नदी है तो याद कैसे करेंगे सूखी अनेर अरुनावति गोमई पूर्णा नालगंगा गिरनाबारी पंजरा अमरावती ऐसे दो-चार बार इसे लिक करके देखिएगा और याद हो जाएगा तो अब देखेंगे कि ये बहती है ये भी पूर्व से पस्चिम के तरब बहती है पूर्व से पस्चिम के तरब बहती है तो पूर्व से पस्चिम देखेंगे तो सबसे पूर्व में कौन है पूर्डा है और सबसे पस्चिम में है गोमई तो पूर्डा है फिर नाल गंगा फिर सुकी गिरना अनेर बारी, पंजरा, अरुनावती, अमरावती, अफिगोमई, अवा अंत में आके खंबात के खाड़ी में गिर जाती हैं, उकाई डैम और काकापारा बैराज ये दोनों आपके तापती के हैं, और वहीं पे बैरागी डैम, इंदरा सागर, ओमकारेश्वर, जोर्बत, सरदार सरो बर, ये पांच बांध आपके नर्मदा नदी के हैं, या अरब सागर में गिरने वाली अन महतपूर नदिया कौन-कौन सी हैं, देखें मैंने नर्मदा बताया, नर्मदा नदी, तापती नदी, और सिंधु नदी, ये अरब सागर में गिरती हैं, तो अरब सागर की भारत की और कौन-कौन सी नदिया हैं तो एक हो गया माही नदी माही नदी यह कहां से निकलती है यह निकलती है बिंध्यन स्रेंडी से बिंध्यन स्रेंडी से निकलती है और इसकी विशेष्टा यह है कि करक रेखा इसको दो बार पार करती है यह कैसे यह भी मैं बताता हूँ और गिरती कहां पे है अरब सागर में अरब सागर में यानि खंबाद की खाड़ी में खंबाद की खाड़ी में गिरती है भारत में अब इसको थोड़ी दिर के लिए आप यह ध्यान में रख लिए कि यह है नार्थिष्ट यह भारत समझ लिजिए और यह का हो गया मिजोरन यह हो गया तिरफुरा और यहां से बिन्हें स्रेडी से ऐसे निकलती है माही और अईसे यहां पर आके खंबाद काड़ी में गिर जाती है और यह आता है करकरेखा यह तो एक बार तो यहां पर काटा और यह बार यहां पर काटा और इसलिए कहा जाता है कि करक रेखा माही नदी को दो जगा पे काड़ती है तो ये प्रस्ण पुझाता है कि भारत में इसी कौन से नदी है जिसे करक रेखा दो बार काड़ती है तो यही माही नदी है तो याद रखिएगा जब दो बार करक रेखा से इसका मिलन होता है तो जाहे मिलन कह लीजिए काटना कह लीजिए जुड़ना कह लीजिए जो भी कह लीजिए बस करक रेखा से इसका इस पर दो बार होता है और माही नदी बिंधियन स्रेडी से निकल करके अरब सागर में गिर जाती है तो ये भी आपका हो गया तो ये जितनी नदिया है ये किधर से ये पूर्व से पस्चिम की तरफ बहती है पूर्व से पस्चिम की तरफ बहने वाली नदिया सब अरब सागर में गिरेंगी अरब सागर में गिरेंगी ये अरब सागर है यहां गिरेंगी और इधर बंगाल की खाड़ी है बंगाल की खाड़ी की नदियों को मैं बता चुका हूँ अभी इसके बाद भी बताना है कौन कौन सी नदिया और है उसके बाद में है साबर मती नदी साबर मती नदी यह अरावली रंज से निकलती है अरावली स्रेडी से निकलती है और इसकी विसेश्था ये है कि ये भी खंबात की खाड़ी में गिर जाती है खंबात की खाड़ी में गिर जाती है मतलब अरब सागर बार बार अरब सागर के साथ खंबात की खाड़ी लिखता हूं एकजाम में या तो खंबात के खाड़ी देगा, या तो अरब सागर दे सकता है तो ध्यान रहे, खंबात के खाड़ी गुज्राढ से लगा हूए खाड़ी है लेकिन ये अरब सागर का भाग है, तो इसलिए दोनों आपको जाना जरूरी है तो ये हो गया आपका सरावति नदी और एक नदी है लूनी नदी लूनी नदी ये भी ये निकलती तो है अरावली स्रेंडी से लेकिन एक मात्र एसी नदी है कि जो किसी सागर में ही नहीं गिरती है ये गुजरात के कच्छ के रण या दल्दल में बिलीन हो जाती है हो जाती है बहते बहते गायब हो जाती है तो ये एक जाम में पुछाता है किसी कौन से नदी है जो कच्छ के रण में बिलीन हो जाती है गायब हो जाती है तो ये लूनी नदी है गायब हो जाती है तो आपने देखा है नर्मदा नदी, तापती नदी, माही नदी, साबर मती नदी ये सब नदियां पूरव से पस्चिम की तरफ बहती हैं और अन कुछ महत्वपूर नदी हैं जैसे भादर, भादर नदी, बैतरड़ा नदी, बैधती नदी, साबरमती नदी और केरल की तीनों नदियां भरत, पुझा, पेरियार और पंबा ये तीनों भी जा करके अरब सागर में गिर जाती हैं और केरल की सबसे बड़ी नती है भादर, पुझा, नदी अलेकिन भादर, पुझा, पेरियार पंबा तीनों अन्नामलाई की पहाड़ी से निकलती हैं अब यहां पे आपको कैसे ध्यान रखना है? यहीं पे आप ध्यान रख लिजिए कि एक नदी आती है उसका नाम है नर्मदा एक नदी आती है उसका नाम है ताप्ती एक नदी आती है उसका नाम है माही एक नदी आती है उसका नाम है साबर मती साबर मती देखे साबर मती यहां भी है साबर मती यहां भी है और एक नदी है लूनी यह आ करके यहीं गायब हो जाती है तो लूनी लाइए लेकिन यहीं पर गायब कर दीजे यह हो गया लूनी नदी उसके बाद में भादर, बैतरडा, बैदती, साबर मती, भरत, पुजा, प पश्चिम की तरप और सब गिरती हैं अरब सागर में अरब सागर में तो यह नदियां आप क्रमसा इसे याद कर लीजिएगा बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली अन नदियां तो देखें यहां से आपको ध्यान रखना है कि यह इसे उत्तर मान लीजिए और दच्छिड यही मिलाने के लिए आता है कि उत्तर से दच्छिड क्रम बताने को तो बंगाल से उत्तर से दच्छिड क्रम में इधर लिख दे जिसे उत्तर से दच्छिण के तरब बहने वाली तो सबसे पहले है कसाई नदी कसाई नदी फिर है स्वरड रेखा पांच्छा नदियां दे देगा फिर मिलाने को देगा कि निम्डेखित पर कौन सा उत्तर से दच्छिड है या दच्छिड से उत्तर है उसके बाद में बैतरडी स्वरड रेखा नदी बैतरडी नदी ब्राम्मडी नदी ब्राम्मडी नदी महा नदी रुसी तुल्या रुसी तुल्या या रुसी कुल्या रुसी तुल्या रुसी कुल्या ये दोनों नदी नाम कहीं भी मिलेगा ते समझाएगा कि ये महानदी के बाद वाली एक नदी है उसके बाद है वन सधारा उसके बाद है पैनूर पलार पैनूर नदी पलार नदी और फिर है बैगई नदी बैगई नदी अब ध्यान रहे कि सबसे दच्छिड में तमिलनाडू में बैगई नदी बहती है और कसाई नदी पस्चिम बंगाल में बहती है और ये क्रमसा उत्तर से दच्छिड है ये कहाँ पे गिर रहे हैं सारी की सारी नदियां ये सारी की सारी नदियां गिर रही है आपके बंगाल की खाड़ी में बंगाल की खाड़ी में सभी नदियां गिर रही है तो उत्तर में है कसाई, स्वनडरेखा, बैतरडी, ब्रामडी, महानदी, ससी कुल्या, बंसधारा, पैनूर, पलार, बैगेई तो सबसे दच्छिर में बैगेई है उत्तर में कसाई नदी है कसाई के बाद सुनर रेखा है उसके बाद बैतरडी है फिर ब्रामडी है फिर महानदी है फिर रुसी कुल्या है और फिर बंसधारा है तो ये नदियां आपको ध्यान रखी है यह भारत के नदियों का जो अपव वाह मैंने पूरा कंप्लीर करा दिया है तो दोस्तों मैं अपने क्लास के इसमात करता हूं धन्यवाद जैहिन जै भारत